नमस्कार, आप देख रहे हैं crime Tak, मैं हूं अश्विनी सिंह, मेरे साथ हैं आसिम। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मणिपुर से आ रही है। पिछले कुछ दिनों से मणिपुर में लगातार हिंसा हो रहा है। इसी बीच एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें एक लड़की को निर्वस्त्र करके कुछ लड़के बकायदा वहां पे जुलूस निकालते हैं, जिसके बाद उस लड़की को वहां से खींच कर एक खेत में लेके जाते हैं, जहां पर उसे नग्न करके और उनके साथ रेप करते हैं। हाल ही में ये वीडियो वायरल किया है। हालांकि वारदात 4 मई की है, लेकिन इस मामले में एफआईआर भी कुछ दिनों बाद होती है, जिसके बाद ये वीडियो अभी वायरल हुआ है, जिसे लेकर आगे की जानकारी आपको आसिम देंगे।
अश्विनी, ये जो वीडियो वायरल हुआ है, ये वीडियो बताया जा रहा है कि 4 मई का ये वीडियो है और इस पूरे मामले पर जो आईटीएलएफ है, यानी कि इंडिजीनियस ट्राइबल लीडर फोरम की तरफ से थर्सडे को प्रोटेस्ट होना था। इस प्रोटेस्ट से पहले इस वीडियो को वायरल किया गया है। वीडियो कहा जा रहा है कि इसलिए वायरल किया गया है ताकि ये बताया जा सके कि जो जनजाति के लोग हैं स्पेसिफिक एक, वहाँ पे उनके हालात क्या हैं, किस हद तक बदतर हालात हैं और किस हालात में वो रह रहे हैं, उनके साथ कैसा सुलूक हो रहा है, उनको क्या क्या झेलना पड़ रहा है। ये चीज़ बताने के लिए 4 मई का वीडियो अब जाके वायरल हो रहा है। पुलिस ने इस मामले में जांच कर रही है। हालांकि पुलिस ने कुछ हथियारबंद लोगों के खिलाफ थौबल डिस्ट्रिक्ट के नागोपोक सेकमई पुलिस स्टेशन में किडनैपिंग, गैंगरेप, मर्डर का केस भी दर्ज किया है। और कोकी जो ये पूरी जो घटना है, इसमें जो महिलाएं हैं जिनके साथ ऐसा हुआ है वो कोकी जनजाति की हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि जिन्होंने किया है वो मैतई समुदाय की भीड़ है। जो भीड़ है उसमें ज़्यादातर लोग मैतई समुदाय के थे। इस पूरे मामले पे 4 मई का ये केस था, 4 मई को ये सारा इंसिडेंट हुआ था, लेकिन जो एफआईआर दर्ज हुई है रिपोर्ट्स के मुताबिक वो 21 जून को दर्ज हुई थी इस पूरे मामले पे। एक तकरीबन एक महीने से भी ज़्यादा दिन के बाद अश्विनी इस केस में एफआईआर दर्ज हुई थी। इस केस में जो वुमेन्स कमीशन है उनके भी तरफ से भी बयान है, उन्होंने क्या कहा है?
जैसे आपको बता दें कि स्वाति मालीवाल यानी डीसीडब्ल्यू की जो चीफ है, उन्होंने भी इस मामले में अपनी बयान दर्ज कराई है। उन्होंने बाकायदा मीडिया से रूबरू हुई, जिसमें उन्होंने मणिपुर के सीएम से अपील की है कि उन्हें विजिट करने दिया जाए और वो पीड़िता के घर वालों से भी मिलना चाहती है। वो जानना चाहती है कि आखिर ये मामला कैसे, क्या हुआ, किस तरह से उस लड़की के साथ इतनी घिनौनी अपराध को अंजाम दिया गया। वहीं डीसीडब्ल्यू चीफ यानी स्वाति वाल की, स्वाति मालीवाल की बात करें तो उन्होंने ये भी कहा है कि ये वारदात 4 मई को हुई है और ये वीडियो इतनी घिनौनी है कि आपको हम दिखा भी नहीं सकते। और इस वीडियो में जैसा कि देखा जाएगा कि वो लड़कियां हैं, कुछ लड़कियों को ये लोग बाकायदा नग्न करके जुलूस निकालते हैं और जुलूस में एक दो नहीं बल्कि पूरी झुंड होती है। ये दो समुदाय के लोग होते हैं जो आपस में ही इनका कुछ वॉर चल रहा है, जिसकी वजह से ये दोनों कट्टर विरोधी है एक दूसरे के। इसी दौरान इन्होंने उस लड़की को टारगेट किया और उस झुंड में आप देखेंगे तो एक नहीं बल्कि 3 लड़कियां हैं, जिसके बाद ये बाकायदा कुछ लड़के होते हैं वहां पे और इस लड़-, इन लड़कियों को नग्न करते हैं। नग्न करने के बाद उनका वीडियो बनाते हैं और पूरा झुंड उस वीडियो में आप देख सकते हैं कैसे उनके साथ आते हैं।
इसी दौरान वो लड़की को घसीट कर खेत में लेके जाते हैं और घिनौने अपराध को अंजाम देते हैं, जिसकी निंदा स्वाति मालीवाल ने की है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट के, अ, सुप्रीम कोर्ट ने भी स्वतः संज्ञान लिया है इस मामले में। कहीं ना कहीं मणिपुर में जो, जो कुछ हो रहा है इससे देश पूरा सुलग रहा है।
इस केस को अगर मैं आपको बताऊं कि ये जो केस है ये असल में चार मई को मणिपुर में पहली बार हिंसा भड़कने के एक दिन पहले लगभग रात में करीब तीन बजे एक हज़ार लोग A K forty seven, S L R, INSAS जैसे अत्याधुनिक हथियारों को लेकर बी फेनम गांव में घुस गए थे। हुआ क्या कि हिंसा, हिंसक भीड़ ने वहां पे जाके तोड़फोड़, संपत्ति लूटी और घरों में आग लगा दी। शिकायत में यह भी बताया गया है और अब तक रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया है कि हमले के दौरान दो पुरुष और तीन महिलाएं जंगल की तरफ भाग गई थीं। बाद में उन्हें नोंगपोई सेकमई पुलिस ने बचाया और उन्हें नोंगपोई सेकमई पुलिस स्टेशन ले जाया जा रहा था। तभी भीड़ ने उन्हें पुलिस स्टेशन से लगभग दो किलोमीटर दूर तोबुल सेकमई खूनी के पास पुलिस टीम से छीनकर ले गए थे। और मणिपुर में तीन मई को कुकी समुदाय की ओर से निकाले गए आदिवासी एकता मंच के दौरान ये हिंसा भड़की थी। इस दौरान कुकी और मैतेई समुदाय के बीच हिंसक झड़प भी हो गई थी। तब से वहां और हालात तनावपूर्ण बन गए थे। जानकारों का मानना है कि इस पूरे मामले पर बातचीत से ही हिंसा को शांत किया जा सकता था, लेकिन समस्या ये बातचीत को सुधरने से तैयार नहीं, वो लोग नहीं तैयार हुए और ये हिंसा इतनी भड़क गई। इतना ही नहीं, शिकायत में ये भी बताया गया है, जो मतलब रिपोर्ट्स आ रही हैं, जो भी जितने भी अब तक इन्फॉर्मेशन आई है, कि जो वीडियो वायरल हुआ है वो घटना चार मई को उस में कांगपोई ज़िले में हुई थी, जिसमें महिला भीड़ ने दो महिलाओं को निर्वस्त्र करके खेत में घसीटते हुए ले गए थे। इस पूरे मामले पर जो घटना की निंदा कर रहा है वो आईटीएलएफ जो है, इंडिजीनियस ट्राइबल लीडर्स फोरम ने भी इसकी निंदा करी है, जबकि उनके साथ छेड़छाड़ करने वाले कुकीज़ और जनजाति के जो लोग थे, जो जो, जो छेड़छाड़ हुई है जिन महिलाओं के साथ, वो कुकीज़ और जनजाति की थी और जिन्होंने करी है ऐसा रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि वो मैतेई समुदाय की है। इतना ही नहीं, इस मामले पर जो मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, <clears throat> उन्होंने ये भी बताया कि सरकार ने इस वीडियो का स्वतंत्र संज्ञान भी लिया है, जिसमें दो महिलाओं द्वारा जिसमें दो महिलाओं को भीड़ द्वारा निर्वस्त्र करके घसीटते हुए उन्हें लेकर जाया जा रहा है। आपको मैं बताऊं, इसमें अश्विनी इतना ही नहीं, इस पूरे केस में एक ये भी चीज़ आई है कि भीड़ ने एक आदमी को इसमें मार भी डाला है और तीन महिलाओं को निर्वस्त्र किया था। हालांकि जो वीडियो है, वीडियो में दो ही महिलाएं दिख रही हैं, इनमें से एक 19 साल की पीड़िता के साथ गैंगरेप भी किया गया है। और साथ ही जो उसका जो भाई था, जब वो भाई अपनी बहन की मदद करने पहुंचा तो भीड़ ने कह रहे हैं कि उसकी हत्या कर दी थी। बाद में तीनों महिलाओं को किसी अनजान लोगों की मदद से मौके में भागने मौके से भागने में सफल हो पाई थी। मतलब सोचिए, एक भाई को मारा क्योंकि उसकी वो अपनी बहन का गैंगरेप होने से बचाने जा रहा था। भीड़ किस हद तक इंसानियत को शर्मसार करते हुए उस जानवरों की तरह उस वहाँ पे हिंसक हुई थी कि ना सिर्फ तीन लड़कियों को कपड़े उतार के बिल्कुल उनको निर्वस्त्र किया, बल्कि एक शख्स की मौत भी हो गई है इस केस में।
प्रधानमंत्री मोदी ने अभी इस चीज़ पर बोले, उन्होंने भी बोला कि उनको भी काफ़ी दुख पहुंचा है, इस तरह की घटना को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
आज जब मैं आपके बीच आया हूं, इस लोकतंत्र के मंदिर के पास खड़ा हूं, तब मेरा हृदय पीड़ा से भरा हुआ है, क्रोध से भरा हुआ है। मणिपुर की जो घटना सामने आई है, किसी भी सभ्य समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है। पाप करने वाले, गुनाह करने वाले कितने हैं, कौन है, वो अपनी जगह पे है, लेकिन बेइज्जती पूरे देश की हो रही है। 140 करोड़ देशवासियों को शर्मसार होना पड़ रहा है। मैं सभी मुख्यमंत्रियों से आग्रह करता हूं कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्था को और मजबूत करें, खास करके हमारी माताओं बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं। घटना चाहे राजस्थान की हो, घटना चाहे छत्तीसगढ़ की हो, घटना चाहे मणिपुर की हो, इस देश में, हिंदुस्तान के किसी भी कोने में, किसी भी की राज्य सरकार में राजनीतिक वाद विवाद से ऊपर उठ करके कानून व्यवस्था का महात्मा, नारी का सम्मान, और मैं देशवासियों को विश्वास दिलाना चाहता हूं, किसी भी गुनहगार को बख्शा नहीं जाएगा। कानून अपनी पूरी शक्ति से, पूरी सख्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा। मणिपुर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है, इसको कभी माफ नहीं किया जा सकता है।
यहाँ तक कि जो अश्विनी जो सीएम है बीरेन, उन्होंने भी, बल्कि सीएम जी ने भी बोला इस तरीके के जो अपराध होते हैं उनके ऊपर सीधा मौत की सज़ा मिलने के ऊपर अब विचार करना चाहिए, ऐसी घटना बर्दाश्त नहीं की जा सकती। सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि इस तरीके की घटना को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। यहाँ तक कि केंद्र सरकार ने भी रिपोर्ट मांगी है जो स्टेट गवर्नमेंट है उससे। और इस मामले में अब जो सुनवाई होनी है वो अगले फ्राइडे को होनी है, जो मणिपुर का जो वीडियो आया है। और ये वीडियो इतना भयानक है कि हम वाकई आपको दिखा ही नहीं सकते हैं, क्योंकि उसमें जो हो रहा है वो इंसान तो नहीं कर सकते। एक महिला के साथ कोई इंसान इस हद तक दरिंदगी नहीं कर सकता है।
जैसे कि आपको बता दें कि ये वीडियो अगर आप देखेंगे, हो ना हो सोशल मीडिया के थ्रू आप तक भी पहुंचेगी और इस वीडियो में देखेंगे तो भीड़ बाकायदा महिला को निर्वस्त्र करती है, इसके बाद यहाँ वहाँ टच भी करती है। जिस सोचिए उस वक्त उस महिला पे क्या बीत रही होगी जो सरेआम इतने लोगों के सामने निर्वस्त्र थी। और इतना ही नहीं, ये लोग बाकायदा इस पूरे कांड का वीडियो बना रहे थे और वीडियो इतने दिन बाद यानी दो महीने बाद वो सोशल मीडिया पर वायरल कर देते हैं।
ऐसे में आपको बता दें कि पुलिस ने एक आरोपी को, यानी मुख्य आरोपी है, उसे भी अरेस्ट कर लिया है। फिलहाल मामले की जांच चल रही है। जैसा भी जो कुछ भी आगे आएगा हम अपडेट आपको जरूर देंगे।